पैंतीस साल तक एक व्यक्ति अपनी माँ से नहीं मिला और न मिलने का कारण ये था कि उसे पता ही नहीं था उसकी माँ कौन है। मैं आपको बता दूँ, ये कहानी है जगजीत सिंह की, कादियाँ के रहने वाले, पंजाब के कादियाँ के रहने वाले जगजीत सिंह की। फ़िलहाल सोशल मीडिया पर ये कहानी काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों पे है, क्योंकि आपको मैं बता दूँ कि जगजीत सिंह मालूम ही नहीं था कि उसके असली माता पिता कौन हैं। वो बचपन से ही अपने दादी दादा के पास रहे और दादा दादी को ही अपना माँ बाप मानते रहे। दरअसल पंजाब पुलिस में थे उनके पिताजी, जिनकी एक एक्सीडेंट के दौरान मौत हो जाती है। पिता की मौत के बाद जगजीत के नानकी और दादकी में आपस में जो है वो क्लैश हो जाता है, संबंध बिगड़ जाते हैं, जिसके बाद जगजीत अपने दादा दादी के पास ही रहते हैं। तब वो कुल जो है मैं आपको बता दूँ छः महीने के थे। उनकी माँ ने उन्हें कुछ देर तक पाला, जिसके बाद जो है उन वो सिर्फ दादा दादी के पास ही रहे। तब जगजीत को इतनी होश नहीं थी, वो तीन साल की अपनी उम्र बताते हैं और ये कहते हैं कि दादा दादी को ही मैंने अपना माँ बाप माना क्योंकि उस समय वही मेरे माँ बाप थे। दसवीं में जब जगजीत पहुंचते हैं, ये बताया जा रहा है 2014 की ये बात है कि जगजीत जब दसवीं में पहुंचते हैं तो दसवीं में पहुंचने के बाद आ, मैं आपको ये बता दूं कि उन्होंने कहा है कि मेरी दादी की मेरी दादी का इंतकाल हो जाता है, मेरी दादी इस दुनिया से चली जाती हैं। दादी के इंतकाल के बाद घर का काम और साथ ही में अपनी पढ़ाई वगैरह सब जगजीत खुद संभालते हैं। एक दिन अचानक से उन्हें उनके घर से एल्बम मिलता है, जिस एल्बम में वो अपने माता पिता को देखते हैं। हालांकि उस एल्बम में वो व्यक्ति उस समय कौन थे, वो उनके माता पिता थे, ये तो उन्हें नहीं पता था कि इस एल्बम में ये व्यक्ति कौन है। जब वो अपने दादा को इस बारे में पूछते हैं कि एल्बम में व्यक्ति कौन है, तो दादा उन्हें बताते हैं कि तुम्हारे माता पिता हैं, जिनकी एक एक्सीडेंट में मौत हो गई थी जब तुम बहुत छोटे थे। जगजीत के पाँव तले ज़मीन खिसक जाती है क्योंकि जिसे वो आज तक अपने माँ बाप समझते थे वो उनके दादा दादी थे। और जब उन्हें असलियत का पता चला भी तो वो क्या पता चला कि उनके माँ बाप अब इस दुनिया में नहीं हैं। जगजीत इसी बात को सच मानकर चलते रहे, पर हैरान कर देने वाली बात तो तब सामने आई जब जगजीत को आसपास से ये बात पता चलती है कि उसकी माँ अभी भी जिंदा है। यानी कि उसके रिश्तेदारों से, संबंधियों से बातचीत के दौरान ये बात पता चलती है कि उसकी माँ जिंदा है। बहुत ढूंढने की कोशिश की उन्होंने अपनी माँ को, पर माँ कहीं भी नहीं मिली। जिसके बाद वो सेवा करते थे। आपको मैं बता दूं कीर्तन में लंगर सेवा भी करते थे। तो इसी दौरान वो पटियाला में जाते हैं और पटियाला में बाढ़ आ जाने के बाद उनकी बुआ उन्हें फ़ोन करती है। उनकी बुआ उन्हें फ़ोन करके पूछती है कि जगजीत तुम कहाँ पर हो। जगजीत ये बताते हैं कि मैं पटियाला में हूँ। और इसी दौरान उनकी बुआ कहती है कि तुम्हारी माँ भी यहीं की रहने वाली थी, तुम्हारा नानका भी यहीं पर था। ये बात सुनने के बाद जगजीत और हैरान हो जाते हैं और ऐसे ही दौरान वो किसी के घर में जाते हैं और वहाँ पर।
पानी पीते ही जो आपस में बातचीत नॉर्मल इंसान जब मिलने के बाद बातचीत करते हैं, उसी बातचीत के बाद उन्हें पता चलता है कि जो अ, महिला उन्हें पानी पिला रही है वो उनकी नानी है, उनकी माँ अभी भी ज़िंदा है। वो जब अपनी माँ से मिलते हैं तो ये वीडियो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। भावुक कर देने वाली, आंखों में आंसू ला देने वाली ये वीडियो है। तो ये कहानी जो हमने आपको बताई है ये जगजीत की ज़ुबानी है और फिलहाल सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा ये वीडियो वायरल हो रहा है और इस कहानी को आप किस तरह से देखते हैं, अपनी राय को रखिएगा कमेंट बॉक्स में।